नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे salary of office attendant, जिसे हम peon या office boy भी कहते हैं। मान लीजिए किसी व्यक्ति ने as a peon bank join किया और उसने अपने कैरियर में कभी भी promotion नहीं लिया और अब वो एक साल के अंदर रिटायर करने जा रहा है। तो अब हम देखते हैं कि उनकी सैलरी क्या है और उसे कैसे कैलकुलेट किया जाता है। सबसे पहले बेसिक पे, जो कि अभी है thirty five thousand one hundred forty five rupees, जो करंट डियरनेस अलाउंस है वो अभी thirty two point nine seven percent है। तो D A on basic pay equal to basic pay into thirty two point nine seven, जिसकी वैल्यू कैलकुलेट करने पे आती है eleven thousand five hundred eighty seven rupees thirty one पैसे। अब उन्हें स्पेशल अलाउंस से मिलता है जो कि बेसिक पे का sixteen point four zero percent होता है, जिसके वैल्यू कैलकुलेट करने पे आती है five thousand seven hundred sixty three rupees seventy eight पैसे। अब इस स्पेशल अलाउंस पे उन्हें डी ए भी मिलता है, जिसकी वैल्यू कैलकुलेट करने पे आती है one thousand nine hundred rupees and thirty two पैसे। अब उन्हें एच आर ए भी मिलता है जो कि बेसिक पे का ten point five zero percent होता है, जिसकी वैल्यू कैलकुलेट करने पे आती है three thousand six hundred ninety rupees twenty two पैसे। उन्हें दफ्तरी अलाउंस मिलता है जिस जो कि एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है, और इस दफ्तरी अलाउंस पे उन्हें डी ए भी मिलता है जिसके वैल्यू है three hundred ninety five rupees sixty four पैसे। उन्हें ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी मिलता है जो कि थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है, और उन्हें वॉशिंग अलाउंस भी मिलता है जो कि टू हंड्रेड रुपीज़ है। अब ग्रॉस सैलरी में इन सारे वैल्यू को जोड़ेंगे तो उनका ग्रॉस सैलरी निकलेगा, जिसकी वैल्यू कैलकुलेट करने पे आती है fifty nine thousand eight hundred eighty one rupees fifty four पैसे। अब इसमें कुछ डिडक्शन भी होता है। सबसे पहला पीएफ कंट्रीब्यूशन स्टाफ जो कि है three thousand six hundred rupees, और उनका दूसरा डिडक्शन है G L S I group salary link insurance scheme, जिसमें उनका सेवेंटी नाइन रुपीज़ सेवेंटी पैसे डिडक्ट होते हैं। तो जो नेट सैलरी है वो है ग्रॉस सैलरी माइनस डिडक्शंस, जिसकी वैल्यू कैलकुलेट करने पे आती है fifty six thousand two hundred one rupees eighty four पैसे, जो कि एक bank peon की इन हैंड सैलरी है। Thank you.